हाईगे सब स्वागे थे दो न्यूटिगल चैनल पे मेरा नाम है निताशा सिंग और आज मैं आपको बताने वाली हो टॉप 5 फोन्स जिनको अब ले सकते हैं 25 से 30 हजार रुपी की रेंच में इस महीने इसके इलावा अगर आपको बाकी की लिस्ट देखनी हो बेस्ट फोन्स 10 हजार की रेंच में 20 हजार की रेंच में और 15 हजार की रेंच में तो वो तीनों लिस्ट बन चुकी है नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उंकल लिंक मिल जाएगा अब आज की हमारे ये लिस्ट है 25 से 30 हजार रुपी की रेंच इसके अंदर हमारे काफे popular devices आते हैं तो चलिए फटाफट से बिन टाइम वेस्ट करें वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आता है हमारे पास पांच वी नमबर पे पहला पंच होल डिस्प्ले वाला डिवाइस जो की की है ओनर की तरफ से ओनर व्यू 20 सबसे पहले इसके अंदर हमें 6.4-inch का FulCD-plus डिस्प्ले मिलता है पंच होल डिस्प्ले के बीजल्स कम है डिजाइन बढ़िया है लेकिन एमोलेट डिस्प्ले हमें नहीं मिलता है इसके अंदर जो क्योंकि मुझे लगता है मिलना चाहिए था इसके इलावा आपको इसके अंदर Kirin 980 का प्रोसेसर मिलता है तो device के अंदर performance आपको काफी अच्छी मिल जाती है उसके साथ back में हमें मिलता है dual camera setup एक है हमारा 48 megapixel का और दूसरा है हमारा time of flight का camera पिक्स आप देख सते हैं 48 megapixel के वाले की हमारी अच्छी आती है और जो हमारा 25 megapixel का selfie camera है उसकी pics भी आपको काफी सही मिल जाती है इसके बाद इस device के अंदर हमें 4000 image की battery मिलती है लेकिन साथ में इस device के साथ हमें 18 watt का fast charger मिलता है इंडिया में बाहर आपको हर एक country में इस device के साथ 25 watt का fast charger मिलता है जो कि की आदे घंटे में इसको 50% पे ले आएगा battery को पता नहीं मुझे समझ में नहीं आता कि ऐसा क्यों करती है कंपनी सिर्फ हम इंडियन्स के साथ ही बाहर हर जगा साड़े 22 watt का charger आता है लेकिन इंडिया में आता है 18 watt का charger खेर छोड़ी आगे बढ़ते हैं यह है हमारा device honor का view 20 जिसका की 6GB RAM 128GB उला वेरियंट आपको 28,000 रुपर में मिल जाएगा इसका खरेदने करेंग इसकी सारी unboxing जिसमें सारे detail features हैं और testing आपको नीचे description में मिल जाएगी अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट हम बात कर लेते एक ऐसे device के बारे में जिसकी अंदर आपको best battery backup मिलता है best selfie camera मिलता है इस range का और साथ ही सबसे बड़ा display मिलता है device है हमारा Samsung की तरफ से A70 सबसे पहले तो बड़े display की बात कर लेते 6.7 inch का display है हमारा super emulet display full HD plus resolution के साथ काफी bright display है मज़ेदा रखता है यूज करने में उसके बाद आपको device में इस range का 32 megapixel का selfie camera इकलोता है यह जिसने आपकी कमाल की selfies आएंगी आप देख सकते है samples आपके सामने है और जो हमारा back में triple camera है 32 plus 8 plus 5 वो भी बहुत ही प्यारी pics लेता है आपको wide angle में मिल जाता है उसके साथ portrait mode में आपको effects जो मिलते हैं वो आप पिक लेने के बाद भी change कर सकते हैं और आपकी main camera से भी pics काफी बड़ी आती है साथ ही इस device के अंदर हमें 45,000 mAh की बड़ी battery मिलती है और 25 watt का fast charger मिलता है और इस device का मैंने जो real life battery drain test किया था वो आप एक बड़ी जरूर देखिएगा इसका battery backup बहुत ही बढ़िया है अब इस device में action में जो कमी आ जाती है वो यह है कि इस device के अंदर जो हमें processor मिलता है वो इस range के हिसाब से थोड़ा कम हो गया हमें इस के अंदर मिलता है Snapdragon 675 को processor हाला कि जो processor है वो पूरो optimized है आपको performance अच्छी मिलती है मतला आपको RAM management भी इस device में अच्छी मिलेगी साथ ही आपको gaming performance PUBG performance की में बात करें उसका gaming test में ने किया हुआ है वो भी आपको बढ़िया मिलती है मतला बिल्कुल आप HDR graphics के ultra high frame rate पे इसके अंदर game को अराम से enjoy कर सकते हैं तो performance वैसे तो अच्छी है लेकिन देखा जाए तो 675 को processor है रेंज के साथ से कम है इसलिए ये थोड़े सी mark आ जाता है उसके बद इस device में जो कमी आती ही वो ये है कि plastic body मिलती है बाता इस range में ये एक लौदा device होगा जो कि plastic body दे रहे है बाकि सब glass body दे रहे है तो premiumness जो होती है वो थोड़ी सी चलेगी हमारे device लेकिन इन दो कम्यों की वज़े से ही ये हमारी fourth position पर आया है ये device में हमारा 2800 रुपे का इसका खरीदने का link जिचे description में मैंने दिया हुआ है अब आगे बढ़ते हैं next आता है हमारा तीसरी position पे most durable device इस range का बहुत लोग होते हैं जिनको चेयू होता है थोड़ा सा solid durable device कि गिनने पे भी तूटे नहीं पानी पे बेगिनने पे तूटे नहीं तो हमारे पास आता है एक IP68 रेटिंग वाला device इस range का जो कि की actual में military standard पास है तो device है हमारा LG का G7 Thank You जिसके अंदर आपको IP68 रेटिंग मिलती है पानी में आप इसको धोड़ा लो जो मजी कर दो दिक्कत नहीं आएगी उसके बाल आपको इस device के अंदर जो military standard 810 rating मिलती है उससे ये है कि आपका ये device अगर गिरेगा भी तो तूटेगा ने और साथ ही मैंने चैनल भी अपना एक start किया है TNG Fun Tech जिस पे मैं आपको ऐसे बड़िया बड़िया fun वाले वीडियोस लेकर आऊंगी Durability की test वाले water test और अलगलग test वाले रोखी की surprise है तो उन पे आपको एक हफ़ते में मैं सारे वीडियोस डालने शुरू कर दूंगी उस पे आपको इसका भी test देखने को मिलेगा और आप देख पाएंगे कि ये हमारा कितना durable device है चैनल दे लिंक दिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है अब durability की अस डिवाइस की बढ़िया हो गई लेकिन साथ में आपको इस डिवाइस के अंदर Snapdragon 845 का प्रोसेसर मिलता है जो कि हमारा flagship प्रोसेसर है आपको उच्छी performance देगा उसके साथ आपको 6.1 इंच का IPS LCD display मिलता है 2K resolution के साथ और साथ में आपको 3000 mAh की बैटरी मिलती है बैटरी हलकी से छोटी है लेकिन 18W का fast charger आपको मिल जाता है बॉक्स के अंदर उसके बाद आपको 16-16 का dual camera setup बैक में मिलता है जिसमें से एक 16 हमारा main हो गया इसरा ultra wide lens मिलता है तो grip photographs आप अराम से ले सकते हैं साथ भी selfie camera जो है वो इतना बढ़िया नहीं है 8MP का selfie camera है तो selfie camera आपको इतना बढ़िया नहीं मिलेगा बैटरी बेकप भी आपको आपको नहीं मिल रहा है और testing भी आप देख पाएंगे एक हफते में अब दूसरी position पर आता है हमारे पास इस range का सबसे popular device जो कि किये है हमारा OnePlus 60 इसके अंदर आपको 6.41 इंच का optic AMOLED display मिलता है जो कि बढ़िया लगता है यूज करने में साथ ही Snapdragon 845 का processor मिलता है इसके अंदर performance आप कुछ ही मिल जाती है gaming performance भी बढ़िया मिलती है साथ ही 700 mAh की battery मिलती है और उसके साथ मिलता है 20 watt का dash charger तो device को आप आराम से यूज करके फटाफट से charge भी कर सते है साथ ही device की back side में 16 plus 20 का dual camera setup मिलता है जो की की अच्छी pics ले लेता है लेकिन जो selfie camera है वो इतना बड़िया नहीं है आपकी okay okay pics आ जाएंगी यह आपको मिल जाएगा 28,000 रोपे का इसका 6GB, 123GB उला variant और इसका जो stock है वो आता जाता रहता है तो आपको देखना पड़ेगा कि मैंने भी जो link दिया है उसके available है या नहीं है अब number one position पर आता है हमारे पास most powerful device इस range का जो की की एक popular device है device है हमारा Redmi का K20 Pro और इस device में आपको मिलता है Snapdragon 855 का flagship latest processor जिसके अंदर आपको कमाल की performance मिलेगी इसका आप PUBG test जरूर देखें इसके अंदर आपको HDR graphics के अंदर extreme frame rate पे gaming खेलने का मौका मिलता है मतलब ये जो हमारी setting है ये आपको किसी और device में अभी नहीं मिलती है ये extreme settings में आप इसके अंदर बड़िया performance में game खेल सकते हैं और emulet display है तो आप बहुत अच्छे से display wise भी game को enjoy करेंगे और साथ ही आपको इसके दो 4000 image की battery मिलती है 18 watt का charger मिलता है मैंने इसका charging test, drain test सब कर दिया है अभी शान तक मैं upload कर दूँगी आप वो देख पाएंगे battery backup device का हमारा बहुत ही धासू है और charging भी fast है बहुत ही प्रिक्स आती है चाहे front camera की बात करें चाहे back camera की बात करें डवाइस के अंदर एक्चुल में काफी सरे features डाले है लेकिन कमी की अगर हम बात करें सबसे पहले तो इस device के अंदर आप memory card में डाल सते है यह के अंदर कमी आ जाती है और इसके बात जो इसका face unlock और fingerprint lock है उसमें थोड़ा सा यह slow है मतलब fingerprint lock जो है वो आपका इतना accurate नहीं है इतना fast नहीं है बाकी devices से अगर हम compare करें और जो हमारा इसका selfie camera है मतलब जो face unlock में use होता है pop-up mechanism वो इतना slowly बाहर आता है कि overall जो face unlock का time है मतलब आपका face unlock काफी slowly work करेगा क्योंकि motor को बाहर निकलने में time लग रहा है अब इसके बाद अगर यह device आपका गिर जाए अपके हाथ से तो यह जमीन पर टकरा जाएगा उसके बाद वो अंदर जाएगा तो उसके तूटने के chances बढ़ जाते हैं अगर आपने Redmi का K20 Pro लिया है तो ध्यान रखें कि यह device अफ्याद से ना गिरे जब इसका camera बाहर हो उसके बाद इस device में अक्चल में कोई दिक्कत नी है यह हमारा बढ़िया flagship device है काफी लोगों ने कहा था कि यह हमारा बहुत costly device है मैंने भी का था मैंने इसलिए का था क्योंकि जो Redmi के fans है वो expect कर रहे थे कि यह device 25,000 रुपे के नीचे के budget में आएगा लेकिन इसका price हमारा जादा आया है बादा 6 GB RAM, 128 GB LW जो है हमारा वो अपको 28,000 रुपे में मिल रहा है तो fans के हिसाब से एक्चल में यह जो device है यह हमारा flagship killer नहीं है यह एक flagship device है बड़िया features के साथ flagship killer का जैसे wait कर रहे थे सारे जैसे कि हमारा Pocophone था वो एक flagship killer था flagship features के साथ सस्ता device था यह एक flagship device ही है killer नहीं है क्योंकि इसका जो price है वो वाकि flagship devices के पास ही रखा गया है इसको अगर आप लेना चाहते दो बिल्कुल ले सकते हैं और मेरे साबसे इसकी testing को बिल्कुल मिस ना करें क्योंकि इसके अंदर आपको कमाल की performance मिल रही है यह थे हमारे best 5 phones जिनके लिए बिल्कुल जा सकते हैं 25-30,000 रुपी की range में आगे मैं आप लोग के लिए और बें interesting videos लेकर आती रहोंगी सो चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद blacking को प्रेस करना ना भूलें